और खबर Gwalior से है, जहां पर Gwalior शहर में लगी अधिकांश स्ट्रीट लाइट बंद पड़ी हैं, जिसके चलते त्योहार सीजन में शहर अंधेरे में डूबा नजर आता है। बदहाल स्ट्रीट लाइट व्यवस्था को लेकर कांग्रेस और बीजेपी के पार्षदों ने स्मार्ट सिटी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। रोशनी के पर्व पर अंधेरे में कैसे डूबा शहर, आइए आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट के माध्यम से। रोशनी के त्योहार पर शहर में छाया अंधकार, मुख्य सड़कों की पैंतीस फीसदी स्ट्रीट लाइटें बंद। कंपनी ने सिर्फ सैंतालीस हजार स्ट्रीट लाइट लगाई। शहर में बासठ हजार स्ट्रीट लाइट की जरूरत। कांग्रेस और बीजेपी पार्षदों ने खोला मोर्चा। स्मार्ट सिटी के कार्य पर खड़े किए सवाल। जिला प्रशासन वैकल्पिक व्यवस्था में जुटा। Gwalior शहर में दीपावली से पहले शहर के मुख्य सड़कों से लेकर पॉश कॉलोनियों की स्ट्रीट लाइटें बंद हैं। शहर में बासठ हजार एल ई डी लाइट्स लगाकर मेंटेनेंस करना था, लेकिन कंपनी ने सिर्फ सैंतालीस हजार लाइट लगाई है। इनमें से भी पैंतीस फीसदी स्ट्रीट लाइट बंद हैं। लश्कर, Gwalior और मुरार के अधिकांश क्षेत्रों में पंद्रह हजार से ज्यादा स्ट्रीट लाइट बंद हैं। नगर निगम कमिश्नर का कहना है कि वैकल्पिक व्यवस्था पर मंथन किया जा रहा है।
अभी जो स्ट्रीट लाइट व्यवस्था है उसमें दिक्कतें हैं। जो लाइटें लगाई जा रही हैं वो जल्दी ख़राब हो जा रही हैं, लगाते हैं और वो ख़राब हो जाती हैं लाइटें। लेकिन निरंतर स्मार्ट सिटी द्वारा और निगम प्रशासन द्वारा लगातार संपर्क करके जहां से भी समस्याएं प्राप्त हो रही हैं वहां पर स्ट्रीट लाइट सही कराई जा रही हैं। कुछ समस्याएं हैं इसके संबंध में अभी पुनः टेंडर की कार्रवाई करी जानी है, तो उसमें जैसे भी सहमति बनती है उस हिसाब से कार्रवाई की जाएगी।
शहर में स्ट्रीट लाइट बंद होने से परेशान लोग पार्षदों के पास अपनी समस्या लेकर पहुंच रहे हैं। पार्षदों ने नगर निगम की परिषद में स्मार्ट सिटी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही दलों के पार्षदों ने स्मार्ट सिटी के कार्यों पर गड़बड़ी का आरोप लगाया और ई डी से जांच कराने की मांग की है। साथ ही स्मार्ट सिटी की सी ई ओ नीतू माथुर को भी पद से हटाने की मांग की है।
दो बार टेंडर होने के बाद भी शहर में अंधेरा है। हमारे सभी पार्षदगण जिनके घर पे जनता आए दिन पहुंच जाती है, लाइटें ठीक होती हैं और दूसरे दिन बंद हो जाती हैं। ये समस्या सबके सामने है। और चूँकि दीपावली भी आ रही है, दीपावली रोशनी का त्यौहार है, पर्याप्त मेन रोडों के साथ साथ मोहल्लों में भी, बस्तियों में भी, कॉलोनियों में भी उजेला हो, ये सभी पार्षदों की जायज़ मांग है उनकी। और मैं समझता हूँ कि चुना हुआ जनप्रतिनिधि अपनी बात परिषद में ही रखेगा, नहीं तो दूसरी जगह कहाँ रखेगा। इसलिए सदन में चर्चा हुई, बार बार उन्होंने अपनी मांग पे आसंदी घेरी और बार बार परिषद स्थगित की गई।
हम सब जानते हैं कि Gwalior में जब से स्मार्ट सिटी द्वारा कार्य कराया जा रहा है, कहीं भी हो, वो किसी भी तरह का कार्य हो, चाहे रोड का निर्माण हो, चाहे लाइटों की समस्या हो, लाइटों की मामला हो, चाहे अन्य कहीं सुंदरीकरण का कार्य हो, जितनी भी काम स्मार्ट सिटी द्वारा किए जा रहे हैं वो सब किया है। सब देखने में आ रहा है कि दो दो तीन तीन महीने काम नहीं हुए, लेकिन टूट फूट होना शुरू हो गई है। और लाइटों की तो इतनी बदतर स्थिति है कि आज दिन में लगाएं दो बजे और रात को जलेंगी कि नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो इन सब को लेकर के हम सभी पार्षदों पर समस्याएं आती हैं और इतना पैसा खर्च होने के बाद भी Gwalior शहर को प्रकाश नहीं हो पा रहा है। इसलिए सभी पार्षदों की मांग थी कि इस पर जांच होनी चाहिए, उनके खिलाफ जो भी कार्रवाई हो। तो आसंदी से आग्रह किया था कि पत्र लिखें मध्य प्रदेश सरकार को, उनके खिलाफ जांच कराई जाए। इसके लिए सभी पार्षद एकत्रित थे और मांग कर रहे थे। नीतू माथुर मैडम के लिए भी आरोप लगा रहे, वो कहीं बुलाना ही कह रहे थे।
स्ट्रीट लाइट बंद होने से जनता की समस्या बढ़ रही है। Gwalior से सी एम हेल्पलाइन में भी सबसे ज्यादा शिकायतें स्ट्रीट लाइट को लेकर हैं। वहीं नगर निगम में भी पार्षद लगातार हंगामा कर रहे हैं। इसको लेकर कलेक्टर रुचिका सिंह चौहान ने एक आपातकालीन बैठक बुलाई है। कलेक्टर का कहना है कि स्ट्रीट लाइट व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए सभी विकल्पों पर विचार किया जा रहा है।
स्ट्रीट लाइट स्ट्रीट लाइट का लंबे समय से हमारे सी एम हेल्पलाइन में भी हम लोग देखते हैं तो काफ़ी शिकायतें उसमें रहती हैं। तो क्या क्या विकल्प इसके बेहतर हो सकते हैं, क्योंकि अब त्योहार का समय है तो एग्जैक्टली एट this moment उसको टर्मिनेट करना ठीक रहेगा नहीं रहेगा, तो आज जो विकल्प पे आज एक इस विषय पे भी हम लोग बात करेंगे।
शहर में स्मार्ट सिटी के स्ट्रीट लाइट बंद होने से शहर में अपराधियों के हौसले बुलंद हो रहे हैं। वहीं अंधेरे में खराब सड़कों पर लोग हादसों का शिकार भी हो रहे हैं, जिसको देखते हुए जिला प्रशासन भी मंथन में जुट गया है। रोशनी के पर्व दीपावली से पहले शहर की स्ट्रीट लाइट को कैसे रोशन किया जाए, यह एक बड़ी चुनौती बन गई है। anaadi tv के लिए Gwalior से अजय शर्मा की रिपोर्ट।